Class 12 Economics की बुक Indian Economic Development का चैप्टर Rural Development है, ग्रामीण विकास जिसको हिंदी में कहते हैं। इसका पार्ट वन मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूं और उसमें हमने बात करी थी कि जो एग्रीकल्चर सेक्टर है, रूरल जो हमारा रीजन है, उसकी प्रॉब्लम्स क्या है, वहां पे गवर्नमेंट ने डेवलपमेंट के लिए क्या कुछ किया है, एग्रीकल्चर इंप्रूवमेंट के लिए क्या किया है, मार्केटिंग के लिए, क्रेडिट के लिए क्या कुछ प्रोविजंस किए हैं। अब हम बात करेंगे डाइवर्सिफिकेशन की एग्रीकल्चर सेक्टर में और Rural Development के लिए, और हमारे पास में क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हैं उनकी बात करने वाले हैं। डाइवर्सिफिकेशन बेसिकली है क्या? देखिए, एग्रीकल्चरल इनकम अगर हम कहें फूड ग्रेन्स प्रोड्यूस करो, गेहूं चावल उगाओ, जौ मक्का ये सब उगाओ, इसके साथ में क्या प्रॉब्लम होगी? इनकम स्टेबल नहीं होगी, क्योंकि फसल एक पर्टिकुलर टाइम पे उगती है, कटाई होगी एक पर्टिकुलर टाइम पे इनकम होगी, through out the year income नहीं मिलेगी। दूसरी बात, अगर वो एक फसल खराब हो गई तो समझ लीजिए पूरे साल की कमाई बर्बाद हो गई, तो ये बड़ा जोखिम है इसमें। तो केवल कृषि आय पर निर्भर रहने में अधिक जोखिम है, इसलिए कृषि विविधीकरण प्रदान करना जरूरी है। क्या करेगा ये? सप्लीमेंट्री गेनफुल एम्प्लॉयमेंट देगा। एक ऐसा एम्प्लॉयमेंट, यानी खेत में तो आप काम कर ही रहे हैं, आप देख रहे हैं खेतों में क्या होता है, बेसिकली डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट होता है ना, जिसे हम कहते हैं छुपी हुई बेरोजगारी, कि भाई इतना काम नहीं है जितने लोग उसमें लगे हुए हैं। तो यहां जरूरत है कि कुछ लोग खेत में काम करते रहे लेकिन साथ के साथ वो अपना एक और कोई रोजगार शुरू कर लें। तो उसकी बात करेंगे, उससे क्या है, एम्प्लॉयमेंट मिलेगा और गेनफुल होगा, जिसमें एक्स्ट्रा इनकम होगी फैमिली की, तो हायर और स्टेबल इनकम हो जाएगी फैमिली की। तो डाइवर्सिफिकेशन में दो चीजें होती हैं, एक तो ये कि भाई जो फसल आप उगा रहे हैं उसमें डाइवर्सिफिकेशन कर दो कि फसल एक ना उगा करके कई तरह की फसलें करो, जिसमें कहते हैं मिक्स क्रॉपिंग भी जिसको हम कहते हैं कि कई तरह की फसलों को मिक्स करके उगा लो या फिर फसलों की अदला बदली करो। तो क्या होगा, एक फसल खराब भी हो गई तो ऐसा नहीं कि इनकम जीरो हो जाए। दूसरी बात कि मिक्स क्रॉपिंग के और भी साइंटिफिक जो है बेनिफिट्स होते हैं कि जो लैंड होता है उसकी फर्टिलिटी यानी उस, उसकी जो उर्वरक क्षमता होती है वो बनी रह जाती है। दूसरी पॉसिबिलिटी है कि डाइवर्सिफिकेशन ऑफ प्रोडक्ट एक्टिविटीज, कि कुछ जो लेबर जो खेत में काम कर रही है वो लेबर वहां से शिफ्ट हो जाए और दूसरे काम धंधों में थोड़ी लग जाए वो। इनकी बारे आप बात करते हैं डिटेल में। देखिए, क्रॉप प्रोडक्शन में क्या था कि क्रॉपिंग पैटर्न हम थोड़ा सा बदल लें, नंबर ऑफ क्रॉप्स इंक्रीज कर लें। फूड ग्रेन्स अगर हम उगा रहे हैं तो कैश क्रॉप्स उगाने लगे। सब्सिस्टेंस फार्मिंग यानी सिर्फ निर्वाह के लिए खेती करना कि भाई मैं गेहूं क्यों उगा रहा हूं, क्योंकि मुझे जिंदा रहना है, साल भर मेरे को गेहूं खाना है, इसलिए मैं उगा रहा हूं। उससे कमर्शियल फार्मिंग पे आ जाओ कि ठीक है गेहूं यार कुछ लोग उगा, उगा रहे हैं, वो इतना उगा रहे हैं कि बाकी लोग उनसे खरीद के खा लेंगे, तुम कोई ऐसी फसल उगाओ जिसे तुम मार्केट में बेच लो, पैसा आ जाएगा, उतने पैसे में कुछ अपने और काम कर लेना और कुछ में तुम गेहूं खरीद भी लेना। मल्टी क्रॉपिंग सिस्टम, बहुफसल प्रणाली जिसके बारे में मैंने अभी बात करी, ये पॉसिबल है इसमें। और दूसरा वाला क्या है? दूसरे वाले में हम यहां पे शिफ्ट करेंगे वर्कफोर्स को एग्रीकल्चर से अदर एलाइड एक्टिविटीज। अभी एलाइड एक्टिविटीज क्या है? ये हैं जैसे पोल्ट्री, फिशरीज, ये डेयरिंग, डेयरिंग मतलब गाय भैंस पालना दूध के लिए, मक्खन के लिए, दही के लिए, इन सब चीजों के लिए। तो ये अदर पॉसिबिलिटीज हैं। इसमें खास बात क्या है कि एग्रीकल्चर और एलाइड एक्टिविटीज ये एक दूसरे को हेल्प कर देंगे। अगर एक किसान ने अपने खेत में काम किया और साथ ही साथ उसके फैमिली के कुछ लोगों ने या सभी ने मिलकर के एक डेयरी भी लगा ली, तो अब होगा क्या फायदा कि किसान के खेत में जो घास फूस जो उगेगा वो डेयरी के काम आ जाएगा पशुओं को खिलाने के लिए, और पशु जो गोबर देंगे वो काम कहाँ जाएगा? वो काम आ जाएगा खेत में खाद के रूप में। साथ ही अब मान लीजिए भैंस है या फिर गाय है, उनके जो बछड़े होंगे वो भी तो खेत में हल जोतने के काम आएंगे ना कल को बड़े होकर के। तो ऐसे एक दूसरे पे डिपेंडेंसी हो जाती है, इसलिए एलाइड एक्टिविटीज भी कहते हैं और ये एक दूसरे को बहुत हेल्प भी करती हैं। नॉन एग्रीकल्चर सेक्टर भी हो सकता है, लेदर इंडस्ट्री में काम किया जा सकता है, टूरिज्म यानी कि आपने देखा होगा आजकल रूरल टूरिज्म बढ़ रहा है कि लोग गांव में रह करके एक दो दिन चार दिन बिताना चाहते हैं वहां पे, तो रूरल एरिया में पर्यटन को बढ़ावा दे सकते हैं हम। हथकरघा, शिल्प, मिट्टी के बर्तन आदि बनाना, ये सब आप देख रहे हैं कि शहरों में आजकल जो बर्तन हैं वो मिट्टी के आने लगे हैं फिर से। जो घर में जिसपे हम रोटी बनाते हैं वो तवा अब मिट्टी का आने लगा है। जो थाली है, जो पहले बड़े लोग शान से बताते थे मेरे पास प्लास्टिक के बर्तन हैं बड़े डेकोरेटिव कलरफुल, अब वापस लोग जो है ट्रेडिशनल वे पे आ रहे हैं, मिट्टी के बर्तनों में खाना पसंद कर रहे हैं, क्योंकि देख लिया कि प्लास्टिक कितनी हार्मफुल है और मिट्टी कितनी हमारी हेल्थ के लिए जो है गुड है। तो इससे क्या होगा कि ऑल्टरनेटिव एवेन्यूज क्रिएट होंगे और लाइवलीहुड जो है वो सस्टेनेबल होगी, स्टेबल होगी इनकम, सस्टेनेबल होगी, क्योंकि एक दूसरे पर डिपेंडेंसी है। और इससे रूरल जो एक डिस्ट्रेस है ना वो कम होगा, कि वो जो वहां तनाव है वहां के जीवन में आय कम होने की वजह से, जो वहां एक रिस्क रहता है हमेशा कि क्रॉप फेलियर की वजह से कहीं ऐसा ना हो कि वो दोबारा पॉवर्टी में आ जाए, वो खत्म हो जाएगा। अब एक एक करके हम बात करेंगे, ये सारी जो अलाइड एक्टिविटीज है ना इनकी एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले बात कर रहे हैं एनिमल हस्बेंड्री की, पशुपालन जिसे कहते हैं या फिर मुर्गी पालन, पोल्ट्री भी कहते हैं।
एनिमल हस्बेंड्री को हम डेयरिंग भी कह देते हैं। डेयरिंग मतलब कि डेयरी लगा लेना एक दूध के लिए। तो इसे लाइव स्टॉक फार्मिंग भी कहते हैं। लाइव स्टॉक बेसिकली क्या होता है? पशुधन। तो पशुधन में गाय, भैंस, घोड़ा और आपका ऊंट, हाथी, ये सब उसमें आ जाएंगे। इंडिया के पास सबसे बड़ा लाइव स्टॉक है दुनिया में, सबसे ज्यादा पशु जो है भारत में सबसे ज्यादा हैं अगर हम काउंटिंग करेंगे तो। और ये क्या है, एग्रीकल्चर की एक ऐसी ब्रांच है जिसमें क्या होता है, बेसिकली ब्रीडिंग, रियरिंग, केयरिंग होती है फार्म एनिमल्स की, ये सारे काम किए जाते हैं। लाइव स्टॉक की अगर हम बात करें तो इसमें पोल्ट्री, कैटल, गोट्स, फाउल, ये सब उसमें शामिल होते हैं। इससे क्या होता है, इनकम स्टेबल हो जाती है, ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी और फूड सिक्योरिटी ये भी बेटर होती है। अगर सिर्फ गेहूं चावल उगाएंगे, मक्का उगाएंगे तो लोग सिर्फ वेजिटेरियन फूड खा पाएंगे, जो कि अपर्याप्त हो सकता है हमारी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग। लेकिन अगर हम कैटल्स को भी रियरिंग कर रहे हैं, दूध भी तो हमारे लिए न्यूट्रिशन का एक सोर्स होगा, मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स। उसके अलावा गोट्स हैं, फाउल हैं, पोल्ट्री हैं, ये एग्स और जो बेसिकली जो मीट है ये भी तो न्यूट्रिशन का एक सोर्स बनेगा ना। तो हमारी इतनी बड़ी लार्ज पॉपुलेशन के लिए हमारे पास ऑल्टरनेटिव फूड सोर्सेज भी होने चाहिए। सात करोड़ लोगों को इसमें रोजगार मिल जाता है, इतनी बड़ी पॉपुलेशन को देखिए इसमें रोजगार मिल रहा है। उसके अलावा यहाँ पे क्योंकि चैलेंजेस हैं बहुत सारे, इंडिया में लाइव स्टॉक का साइज तो बहुत बड़ा है लेकिन उसे इंप्रूव किए जाने की जरूरत है क्योंकि उसमें क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है। तो उसके लिए वेटरनरी केयर और क्रेडिट फैसिलिटीज की जरूरत है कि लोग खरीद पाएं इन सब चीजों को, ये सब अरेंज कर पाएं, क्योंकि शुरू में इन्वेस्टमेंट तो होता ही है ना, वो इन्वेस्टमेंट के लिए लोन सरकार से इजीली मिल जाए। वेटरनरी केयर इसलिए चाहिए क्योंकि अगर पशु चिकित्सा नहीं होगी तो ये बीमार हो जाएंगे। डेयरी में मान लिया पशु को एक बीमारी लग गई और सारे पशुओं फैल गई, सारे पशु अगर मर गए तो डेयरी का मालिक वो तो बेचारा बर्बाद हो गया ना, वो तो कहीं का नहीं रहा, कर्जे में डूब जाएगा। तो इसलिए ये सारी चीजों की जरूरत है अभी हमें। ऑपरेशन फ्लड की बात करते हैं, ये डेयरिंग से रिलेटेड ही है कि डेयरी लगाओ, दूध पैदा करो, मिल्क प्रोडक्ट्स बनाओ और उसको मार्केट में बेचो, जो कि एक एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम हो सकता है एग्रीकल्चर के अलावा। इसी से रिलेटेड है ऑपरेशन फ्लड, जिसे हम श्वेत क्रांति या व्हाइट रेवोल्यूशन भी कहते हैं। डॉक्टर वर्गीज कुरियन का नाम सबने सुना होगा, इनको मैग्सेसे अवार्ड भी मिला हुआ है, अब ये जीवित नहीं है, गुजर गए हैं। इनको फादर ऑफ ऑपरेशन फ्लड कहते हैं भारत में। और इसमें क्या था, बेसिकली गुजरात में प्रारंभ हुआ कि लोगों ने मिलकर के काम किया, कोऑपरेटिव बना ली, मिल्क कोऑपरेटिव बना लिया लोगों ने, और गाय भैंस उन्होंने पाली, दूध उन्होंने मतलब जो उनके पास में पैदा हुआ वो सारा दूध उन्होंने इकट्ठा किया, इकट्ठे करके उसको उसकी क्या करी, ग्रेडिंग करी, किस क्वालिटी का दूध है, अलग अलग क्वालिटी के दूध की अलग अलग पैकेजिंग करी, शहरों में उनको भेजने लगे और इतना दूध पैदा हुआ, इतनी अच्छी अच्छी क्वालिटी की गाय भैंस रखी उन्होंने और टेक्नोलॉजी को यूज किया, फूड प्रोडक्ट्स उनको पशुओं को अच्छे दिए कि इतना प्रोडक्शन हुआ कि गुजरात ही नहीं बल्कि पूरे देश में ये मिल्क प्रोडक्ट्स इनके जाने लगे। अमूल जो है ये इसका एक एग्जाम्पल है सक्सेस का। तो ये सक्सेस स्टोरी जो है इस तरह की ये कंट्री में कहीं भी, चाहे वो डेयरिंग में हो, चाहे पोल्ट्री में हो या और एग्रीकल्चर में हो, कोई भी सक्सेस स्टोरी जहाँ किसानों ने या लोगों ने, गाँव के लोगों ने कोई एक्सपेरिमेंट किया और वो सक्सेसफुल हुआ, तो जरूरत है कि वो एक्सपेरिमेंट का सक्सेस, मतलब उसके पीछे क्या-क्या रीजंस रहे वो शेयर करे जाएँ बाकी सारे लोगों के साथ। इस ऑपरेशन फ्लड का ही नतीजा था कि भारत में जो दूध का प्रोडक्शन था वो 5 गुना हो गया, 5 टाइम्स हो गया। तो ये बहुत बड़ा सक्सेस रहा इसका, इसलिए इसको ऑपरेशन फ्लड कहते हैं, यानी क्रांति आ गई। जैसे ग्रीन रेवोल्यूशन कहते हैं, उसने फूड ग्रेन्स का प्रोडक्शन बढ़ाया काफी तेजी से। एक और खास बात जो फैक्ट है वो ये कि इंडिया में लाइव स्टॉक जो है ना वो लार्जेस्ट है दुनिया में, सबसे बड़ा लाइव स्टॉक है, यानी number of buffaloes, cows, fowls, ducks, ये सब मिला करके। लेकिन इंडिया में जो प्रोडक्शन है मिल्क का वो उतना नहीं है जितना कि दुनिया के अलग-अलग देशों में होता है, क्योंकि वहाँ गाय भैंस जो है वो शायद उन्नत किस्म की है। तो यहाँ पे बहुत ज्यादा जरूरत है प्रोडक्टिविटी पे काम करने की, क्योंकि इंडिया में प्रोडक्टिविटी जो है वो दूसरे कंट्रीज के कंपैरिजन में कम है। फिशरीज की बात कर लेते हैं। फिशरीज जो है बेसिकली हम जैसी इसकी बात करते हैं तो हम दिमाग में आता है कि समुद्र में मछली पकड़ने के लिए जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे कंट्रास्ट टू that कि लोगों को लगता है कि सिर्फ समुद्र में मछली पकड़ी जाती है, इसका उल्टा है कि भारत में 65% जो है मत्स्य उत्पादन वो इनलैंड सोर्सेज से होता है, फ्रेश वाटर सोर्सेज से होता है। इनलैंड सोर्सेज जैसे तालाब, नदियां, झीलें, इनसे। और 35% होता है मरीन सोर्सेज से, यानी सागर, महासागर, इन सबसे। ये इसमें क्या है बेसिकली मछलियां पकड़ना, उनकी प्रोसेसिंग करना और उनको फिर बाजार में बेचना। और न सिर्फ मछलियां बल्कि और जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं, प्रॉन्स भी हो सकते हैं उसमें। तो इन सबको ये सब कैचिंग, प्रोसेसिंग और सेलिंग जो है ये इंक्लूडेड होती है फिशरीज में। भारत के जीडीपी में 0.9% शेयर है फिशरीज का, अपने आप में सिग्निफिकेंट कहा जा सकता है। लेकिन समस्या क्या है कि जो लोग फिशरीज के बिजनेस में लगे हुए हैं वो मेहनत तो बहुत करते हैं, बल्कि समुद्र को या नदियों को, झीलों को जहाँ से वो मछली पकड़ते हैं उसको वो अपनी माँ बुलाते हैं, उसको दाता कहते हैं, क्योंकि वहाँ से ही उनको मछलियाँ मिल रही है, वहीं से उनकी लाइवलीहुड चल रही है। लेकिन बेहद गरीब होते हैं, अनपढ़ होते हैं, उनकी प्रति व्यक्ति आय बहुत कम होती है, अंडर एम्प्लॉयमेंट है कि मछली पकड़ने के लिए 2 घंटे के लिए, 3 घंटे के लिए चले गए पूरे दिन में, पूरा दिन फिर फ्री हैं, तो कर्ज में डूबे रहते हैं। ये सारी समस्याएँ हैं उनके साथ में। तो सरकार को इसमें बहुत कुछ मतलब करने की जरूरत है इनको इस सिचुएशन से बाहर निकालने के लिए। तो ऐसे में बहुत बजट एलोकेशन की जरूरत है ताकि वो टेक्नोलॉजी पे काम कर सकें।
और अच्छे उनके पास टूल्स हों, इक्विपमेंट हों, जिनसे कि वो फिशरी का जो बिजनेस है उसको अच्छे से चला सकें, उसकी पैकेजिंग कर सकें, उसकी ग्रेडिंग कर सकें, एक्सपोर्ट भी कर सकें अपने प्रोडक्ट्स को। और जो एक्सेस लेबर वहाँ पे अगर लगी हुई है तो वो फिर अदर डाइवर्सिफाइड जो एरियाज हैं उसमें काम करने लगे, उनके पास में अदर बिजनेस ऑप्शंस भी आ सकें। दूसरा, कंट्रोल करने की जरूरत है वाटर पोल्यूशन पे, कि अगर वाटर पोल्यूशन बढ़ता गया, जैसे कि इंडस्ट्रियल वेस्ट है उसकी वजह से नदियों में, झीलों में, तालाबों में पोल्यूशन बढ़ रहा है, कंस्ट्रक्शन की वजह से तालाब सूख रहे हैं, तो ऐसे में जो फिशरीज का बिजनेस है वो प्रभावित होगा, क्योंकि वो फिर नहीं चल पाएगा। और जो ट्रेडिशनली इस बिजनेस में लोग लगे हुए हैं वो सारे क्या है, अनएम्प्लॉयड हो जाएंगे, उनकी लाइवलीहुड के सोर्सेज खत्म हो जाएंगे। हॉर्टिकल्चर की बात कर लेते हैं, ये अपना में बहुत सिग्निफिकेंट रोल प्ले कर रहा है। पिछले कुछ सालों में इसका शेयर भी बहुत तेजी से बढ़ा है जीडीपी में, और अब हम ये कह सकते हैं कि एग्रीकल्चर में वो फूड ग्रेन्स प्रोड्यूस करना, वो उससे हट करके भी लोग सोचने लगे हैं। हॉर्टिकल्चर में बेसिकली हम बात करते हैं फ्रूट्स ग्रो करने की, वेजिटेबल्स, फ्लावर्स, मेडिसिनल या एरोमेटिक प्लांट्स या मसाले जिसे स्पाइसेस कहते हैं, इन सबको पैदा करना ये हॉर्टिकल्चर सेक्टर में आता है। और इसका फायदा क्या है, एक तो एम्प्लॉयमेंट के सोर्सेज डेवलप होते हैं। लगभग 20% जो हमारी लेबर फोर्स है वो हॉर्टिकल्चर में काम करती है। अब ये सारी चीजें जो हैं ये आप देख सकते हैं न्यूट्रिशन का भी सोर्स है, ये फूड का भी सोर्स है लोगों के लिए, और साथ ही साथ क्या है, ये लाइवलीहुड का सोर्स है। तो इनकम जो है स्टेबल हो जाती है कि आप खेती कर रहे हैं, गेहूं, चावल, मक्का ये सब तो उगा ही रहे हैं, साथ में कुछ फूलों का व्यापार भी आपने करा जिससे रेगुलर इनकम होती है, वेजिटेबल्स का व्यापार करा जिससे रेगुलर इनकम होती है, ऐसा नहीं कि छह महीने साल भर के लिए आपको रुकना पड़ेगा। तो ये क्या करता है कि contributes nearly one third of the value of agricultural output, एक तिहाई आउटपुट जो एग्रीकल्चर का वो यहां से आता है। और जीडीपी में भारत के 6% कंट्रीब्यूशन हॉर्टिकल्चर का है। तो इससे आपको अनुमान लग सकता है कि कितना बड़ा कंट्रीब्यूशन हॉर्टिकल्चर सेक्टर का है। टोटल एग्रीकल्चर सेक्टर का जो है वो होगा 20% से कम, और इसका कितना बड़ा शेयर अब इसमें हो चुका है। हॉर्टिकल्चर के बारे में और बात कर लेते हैं कि ये कंट्री में जितना इसको मतलब प्रमोट किया जा रहा है उसकी वजह से अब country mangoes, bananas, coconut, cashew nut, इन सब फ्रूट्स और बहुत सारी स्पाइसेस में टॉप प्रोड्यूसर हो गई है वर्ल्ड में। अब ये क्या है, second largest producer of fruits and vegetable बन गई है कंट्री पूरे वर्ल्ड में। अब ये जो इतना इंक्रीज हुआ है सडनली हॉर्टिकल्चरल जो प्रोडक्ट्स हैं उनके प्रोडक्शन में, पर्टिकुलरली 91 और 2003, ये 10-12 सालों में एकदम से ये बढ़ गया। इस इंक्रीज की वजह से इसको हम गोल्डन रेवोल्यूशन कहते हैं। तो एग्जाम में आपसे पूछते हैं गोल्डन रेवोल्यूशन किससे रिलेटेड है, तो आपको वहां पे टिक करना है हॉर्टिकल्चर से, या फिल इन द ब्लैंक्स है तो आपको वहां पे बताना है कि हॉर्टिकल्चर रिलेटेड है, या मैच द फॉलोइंग में कहते हैं हॉर्टिकल्चर से क्या रिलेटेड है तो आप बता दें गोल्डन रेवोल्यूशन। और एग्रीकल्चर से रिलेटेड, फूड ग्रेन से रिलेटेड क्या है, ग्रीन रेवोल्यूशन। मिल्क से रिलेटेड क्या है, ऑपरेशन फ्लड या व्हाइट रेवोल्यूशन।
अब लास्ट एक बात करते हैं, डाइवर्सिफिकेशन में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बात कर लेते हैं। ये बेसिकली हेल्प क्यों करती है? ये एक तरह की इंजीनियरिंग है, ब्रांच है, जिसमें कि हम कंप्यूटर्स को और टेलीकम्युनिकेशन के जो हमारा सेटअप है उसको यूज करते हैं।
Subscribe the channel and press the notification button.
इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करने के लिए, सेव करने के लिए और ट्रांसमिट करने के लिए, यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजने के लिए। और पर्टिकुलरली हम यहाँ पे क्योंकि एग्रीकल्चर और रूरल एरिया की बात कर रहे हैं, तो यहाँ इंफॉर्मेशन किससे रिलेटेड? इंफॉर्मेशन फूड इनसिक्योरिटी या वल्नरेबिलिटी से रिलेटेड। भाई किस एरिया में फूड की शॉर्टेज हो सकती है गवर्नमेंट को पता चल जाता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को यूज करके, और वहीं पे वो पहले से प्रोविजन कर देते हैं, स्टॉक्स क्रिएट कर देते हैं फूड का, ट्रांसपोर्ट कर देते हैं दूसरी जगह से फूड का। ये करती क्या है? इमर्जिंग टेक्नोलॉजी, नई जो टेक्नोलॉजी दुनिया में आ रही है एग्रीकल्चर से रिलेटेड या एलाइड एक्टिविटी से रिलेटेड, उसकी इंफॉर्मेशन देती है। किस प्रोडक्ट के प्राइस किस मार्केट में क्या चल रहे हैं, वेदर कैसी रहने वाली है आने वाले टाइम में, स्पेकुलेशन में हेल्प कर देते हैं। सोइल कंडीशंस किसी पर्टिकुलर एरिया में कैसी हैं उसमें हेल्प कर देते हैं। बहुत सारी चीजें हैं ऐसी जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के थ्रू किसानों को पता चल रही हैं, और बेहतर जानकारी होना, बेहतर साक्षरता होना, ये हमेशा जो है हेल्प करता है किसानों को कि वो ज्यादा अच्छे डिसीजंस ले सकें अपने खेतों को, अपने फसलों को बेहतर बनाने के लिए। तो इस तरीके से इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अपना आप में क्या है, ये बून है पूरा रूरल जो हमारा सेक्टर है उसके लिए, न सिर्फ एग्रीकल्चर के लिए। सो, इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. इसके बाद में एक यूनिट और है ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन की, जिसको मैंने अभी कंप्लीट नहीं कराया है, उसको और मैं बहुत ही जल्दी कंप्लीट कराने वाला हूं। Bye bye, take care, thank you so much.